आप सब कैसे हैं? तो आप सब अच्छे होंगे और हम सब भी अच्छे हैं। तो आज सन दो हज़ार बाईस चल रहा है और बाईस सन दो हज़ार बाईस का यह पहला महीना जनवरी, और तो इस महीने का सबसे पहला त्यौहार है सकट। और सकट पे आज हम दिखाने वाले हैं यहाँ पे हमारे यहाँ पर किस तरह से सकट बनाई जाती है और सकट पे क्या क्या बनता है। तो तो आशा करती हूँ आप इस वीडियो को फुल वॉच करेंगे और आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आपके यहाँ पर किस तरह से बनता है।
til ke laddu हमारे यहाँ पर सकट पर til ke laddu ज़रूर बनते हैं और til ke laddu को और अच्छे से स्पेशल, स्वादिष्ट और हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है भूरा मावा और बादाम को हमने थोड़े से भूनकर दरदरे बारीक पीस लिए हैं और काजू लिए हैं, काजू को भी हमने बारीक पीस लिया है और मखाने मखाने को भी हमने ग्राइंडर कर बारीक कर लिया है और जो थोड़ा बहुत मोटा मोटा था हमने इसमें से निकाल लिया है। और तिल तिल को भी हमने हल्का भूनने के बाद उन्हें बारीक ग्राइंडर कर लिया है। मखाने, बादाम, काजू और तिल, इन सबको पीसने के बाद हमने अच्छे से मिक्स कर कर और इन लड्डुओं को स्पेशल तैयार किया है। ये बच्चों को दूध के साथ भी सुबह शाम हम दे सकते हैं और ये बच्चों के लिए टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी होते हैं। इन्हें बड़े भी खा सकते हैं। अगर इन लड्डुओं को लेडीज खाएगी तो उनकी कमर में दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा और कमजोरी साथ साथ में कमजोरी वीकनेस जो रहती है अधिकतर औरतों को, वो भी नहीं होगी। ऊपर गए क्या?
और आज हम बनाने वाले हैं सिंपल आलू, चिरे सौंफ धने के आलू, जिन्हें बोलते हैं भंडारे के आलू। यह पूरे के साथ ही बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, सिंपल वे में बनाए जाते हैं। हमने आलू और मटर को अच्छे से बॉईल कर लिया है एक सीटी में, और थोड़ा सा ऑयल लेकर हमने इसमें जीरा, सौंफ धनिया, दो साबुत लाल मिर्च और दो टमाटर ग्राइंडर करके हमने इसमें घेर दिए हैं। और अब इन्हें अच्छे से चलाएंगे और चलाने के बाद इसमें दो बारीक हरी मिर्च कटी हुई और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक, मिर्च, हल्दी सभी मसाले हम घेरेंगे और हींग भी, और इसे अच्छे से चलाते रहें। और जब इसमें हल्का हल्का सा ऑयल लग छूट जाए किनारे पर, तब हम इसमें थोड़ा सा हम इसमें मावा घेरेंगे, जो कि हमने til ke laddu बनाते समय हमने बीस तीस ग्राम मावा बचा लिया था, वो हम इसमें घेरेंगे। और इसे घेरने के बाद अच्छे से खूब मिक्स करेंगे, चलाएंगे। और चलाने के बाद इसमें जब अच्छे से ऑयल छोड़ने लगे बराबर में से, फिर में हल्का सा हम इसमें पानी घेर देंगे। और जो हमने आलू और मटर को हमने बॉईल किए थे, फिर हम इसमें धीरे धीरे करके हम इनमें घेर देंगे और अच्छे से चलाएंगे। और चलाने के बाद जितनी आपको इसे गाढ़े पतले रखने हैं उतने आप रखिए। पूरी के साथ यह गाढ़े ही अच्छे लगते हैं।
और बाद में इसमें गरम मसाला, हरा धनिया, और कसूरी मेथी से कम से कम तीस मिनट तक पकाएं।
पानी गिरने के बाद इन्हें।
और ये आज सकट के त्यौहार की थाली तैयार है।